प्रियंका जी आज यहाँ पर आई हैं हमको संदेश देने के लिए और राजस्थान के अंदर जो चुनाव होने वाले हैं, किन मुद्दों पर हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारी पार्टी की सोच क्या है और किन मुद्दों को लेकर हमारी पार्टी, हमारा संगठन आने वाले चुनाव को जीतने जा रहा है, किन मुद्दों को रेखांकित करना है, इस पर आदरणीय प्रियंका जी हमारी आपको अपनी बात बताएंगी। साथियों, ये सिकराय विधानसभा क्षेत्र, ये दौसा जिला, ये पूरा इलाका, यहाँ के क्षेत्र के लोगों ने हमेशा से कांग्रेस पार्टी का साथ दिया है और कांग्रेस पार्टी ने जो विकास, प्रगति, लोगों के देखरेख, 36 कौमों को प्यार और प्रेम देकर आगे बढ़ाने का काम किया है। मुझे गर्व है कि इस जिले से यहाँ का सांसद मैं आपके बीच में रहा हूं और आपने हमेशा हमारे हाथ की पहचान है, इस हाथ की पहचान को आपने हमेशा बरकरार रखा और हमेशा वोट और समर्थन देकर हमको ताकत दी है। प्रियंका जी, आज यहां पर हमारी सरकार है, केंद्र में भाजपा की सरकार है। इस पूरे 12-13 जिलों के अंदर जो हमारी ईआरसीपी की योजना थी, जो भाजपा के काल में बनी थी, इन 5 सालों में हमारी सरकार ने उस पर काम किया है। लेकिन यहाँ के लोगों को, यहाँ की जनता को, यहाँ पर विशेष रूप से किसानों को जो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, वो सिर्फ इसलिए करना पड़ रहा है कि केंद्र की सरकार भेदभाव की भावना से काम कर रही है। केंद्र की सरकार में 25 के 25 मंत्री भाजपा के हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार है। प्रधानमंत्री modi जी ने अजमेर में आकर राजस्थान में एक नहीं दो दो बार कहा था कि ईआरसीपी की परियोजना को हम राष्ट्रीय परियोजना घोषित करेंगे। अब उनके मंत्री और सांसद, उनकी सरकार, सिर्फ कांग्रेस की सरकार यहां पर है, इसलिए हमारे किसानों के साथ भेदभाव कर रहे हैं। इसरदा की योजना हो, पानी की परियोजना हो, पेयजल की परियोजना हो, हमारी सरकार ने बहुत अच्छा काम इस क्षेत्र में किया है। और अभी भी जो डीपीआर बना है उसमें इस क्षेत्र के अगर कोई गांव पंचायत रह गए हैं, हमारी सरकार दोबारा बनेगी, उन गांव पंचायतों को डीपीआर में हम शामिल करवाएंगे ईआरसीपी की। इस बात को मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूं। 4 प्रदेशों में चुनाव है, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, तेलंगाना में। अभी प्रियंका जी और आदरणीय राहुल गांधी जी तेलंगाना में थे एक दिन पहले। वहां पर सब लोग मान चुके हैं कि कांग्रेस की लहर चल रही है, प्रचंड बहुमत के साथ हम तेलंगाना में सरकार बनाने जा रहे हैं, मध्य प्रदेश में बनाएंगे, छत्तीसगढ़ में रिपीट करेंगे और राजस्थान के अंदर जो 30 साल की परिपाटी होती आई है कि 5 साल बीजेपी और 5 साल कांग्रेस, इस परिपाटी को तोड़ना पड़ेगा। बहनों भाइयों, इस काम को आप लोग कर सकते हो, दौसा जिला कर सकता है, सिकराय के लोग कर सकते हैं। और आप लोगों पर मैं ऐसा मानता हूं कि मेरा एक विशेष अधिकार है। इस क्षेत्र के लोगों ने इस जिले के लोगों ने, हर कौम बिरादरी धर्म के लोगों ने हमेशा हमको विशेष आशीर्वाद दिया है। स्वर्गीय पायलट साहब यहाँ से पांच छह बार सांसद रहे, रमा जी नहीं, मैं भी यहाँ पर आपका बीच सांसद रहा। और मुझे याद है प्रियंका जी, मैं पहली बार यहाँ चुनाव लड़ने आया 2004 में, मेरी चुनावी सभा थी, सोनिया गांधी जी विशेष रूप से यहाँ पर आई थी, दौसा कॉलेज में हमारी सभा थी। उनकी सभा से जो आशीर्वाद हमको मिला, मुझको मिला, मैं मात्र 26 साल की उम्र में यहाँ से सांसद बनकर गया था। मैं आज इस मौके पर सोनिया जी का भी और क्षेत्र की जनता का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं, क्योंकि दौसा की पहचान आज देश भर में कांग्रेस के एक मजबूत गढ़ के नाम से हो गई है और आप लोगों का श्रेय जाता है, इसलिए आपकी जिम्मेदारी बढ़ गई है, आपका दायित्व बढ़ गया है। पूरा देश देख रहा है कि राजस्थान की जनता किस करवट बदलेगी। जब मुश्किल समय आता है, आप लोगों ने मुझे और हम सबको आशीर्वाद दिया, प्यार दिया। जब दिक्कत का समय आया, अच्छे समय में, खुशियों में सब शामिल होते हैं, लेकिन दुख, परेशानी, कठिनाई में सिर्फ अपने शामिल होते हैं। और यहाँ का जो संबंध है इस मिट्टी का, यहाँ के लोगों का, वो इस जीवन में तो टूटने वाला नहीं है और मैं तो अगले में नहीं टूटने दूंगा, मैं आपको वादा कर कर जाता हूं। और आज प्रियंका जी हमारे बीच में आई हैं, राहुल गांधी जी हमारे बीच में यात्रा कर कर गए थे। इस क्षेत्र के जनता ने हमेशा कांग्रेस पार्टी को मदद करी है, ताकत दी है। हम लोगों ने बढ़िया काम किया है। आपके बीच में जो विकास हुआ है, हमारे मंत्री जिले के दो दो तीन तीन मंत्री हैं, विधायक हैं, सबने मिलकर आपका विकास किया है। आज हम उम्मीद आपसे करते हैं कि सभा के बाद एक ऐसी लहर जिले पूरे क्षेत्र में होनी चाहिए कि एक एक सीट कांग्रेस पार्टी जीत कर जानी चाहिए, एक एक सीट पर यहां पर उम्मीदवार कांग्रेस पार्टी जीतना चाहिए। किसी का अगर कोई मनभेद है भी, छोटा मोटा मनमुटाव, उसको भूल जाओ। और जैसा राहुल गांधी जी बोल रहे हैं, नफरत की दुकान में, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। अब तो मोहब्बत की चर्चा कल भी हो गई, आज भी हम लोग कर रहे हैं। मोहब्बत आपस में जोड़नी है, सब लोगों को साथ लेकर चलना है। और प्रियंका जी, आपके हर बार राजस्थान पर आने से कांग्रेस का वोट लगातार बढ़ता जा रहा है। भाजपा के लोग चिंतित हैं, परेशान हैं, घबराए हुए हैं, समझ में नहीं आ रहा किसको कहां पर टिकट दें। वो सब लोग जानते हैं कि इस बार कांग्रेस मजबूती से चुनाव लड़ रही है, सब एकता से चुनाव लड़ेंगे और भाजपा की झूठ और पाखंड की राजनीति को समाप्त करने का जो क्षण आएगा वो पांच पच्चीस नवंबर को जब वोट पड़ेंगे, एक एक वोट कांग्रेस पार्टी को मिले, ताकि भारी बहुमत के साथ राजस्थान में हम इतिहास कायम करें और कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाएं। मैं एक बार पुनः प्रियंका जी आपका स्वागत करता हूं। दौसा की जनता हमेशा पलक पावड़े बिछाए, चाहे सोनिया जी हों, चाहे राहुल जी हों, चाहे आप हों, आपकी बात को हम लोग कभी इनकार करने वाले नहीं हैं। आप आह्वान करके चले जाओ, सारी की सारी सीट कांग्रेस पार्टी की झोली में डाल कर देंगे। ये मैं आपको जनता की तरफ से आश्वासन दे सकता हूं। आप सब इतनी भारी तादाद में आए, आपका धन्यवाद करता हूं। और एक बार, क्योंकि यहाँ ये पूरा देश देख ले, पूरा प्रदेश देख ले, राजस्थान की जनता, दौसा की जनता कांग्रेस पार्टी के साथ है। जोरदार नारा लगाना, हाथ खड़े करके दोनों, Congress party, Congress party, Congress party. बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, राम राम साहब।
सचिन पायलट ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि किसी से मनभेद हो तो उसको भूलकर उसे याद करें जो राहुल गांधी ने कहा था कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलना है, जिससे दौसा जिले में कांग्रेस पार्टी की जीत हो सके। मुख्यमंत्री गहलोत के संबोधन के दौरान लगे सचिन पायलट जिंदाबाद के नारे लगने लगे, तब सचिन पायलट ने मंच से कार्यकर्ताओं को किया मना किया। बता दें कि सचिन पायलट वर्ष 2004 में दौसा से सांसद रह चुके हैं। तुम मांगते थक जाओगे, मैं देता नहीं थकूंगा। गहलोत ने कहा कि तुम मांगते थक जाओगे, मैं देता नहीं थकूंगा। जिलों का जिक्र करते कहा जिला बनने से विकास होता है, बच्चा पैदा होने के बाद बड़ा होने में समय लगाता है। ईसरदा का जिक्र करते हुए सीएम ने कहा कि दौसा जिले में ईसरदा का पानी दौसा जिले को पहले पानी मिलेगा और ईसरदा का काम तेजी से चालू है। सीएम गहलोत ने कहा बजट के दौरान दौसा जिले में विकास कार्यों को आमजन को बताया, योजनाओं को गिनाते हुए कहा कि सीपी जोशी चुनाव घोषणा पत्र तैयार कर रहे, योजनाओं की गारंटी मिलेगी। गहलोत ने आगे कहा लोकतंत्र खतरे में है, सचिन पायलट ने जो कहा सब मनभेद को भूलाकर एकजुट होकर चुनाव लड़ना है। गहलोत ने भाजपा पर निशाना साधाते अग्निवीर का जिक्र किया, एक पंजाब हुए शहीद अग्निवीर तहत भर्ती हुआ, उसे सैन्य सम्मान नहीं मिला। महंगाई को लेकर प्रियंका ने बीजेपी पर ने साधा निशाना। प्रियंका गांधी वाड्रा ने महंगाई को लेकर भाजपा सरकार पर जमकर निशाना साधा। प्रियंका ने भाजपा द्वारा किए जा रहे प्राइवेटाइजेशन का विरोध किया। साथ ही प्रियंका गांधी ने कहा कि भाजपा में नेता आपस में लड़ रहे हैं और कांग्रेस पार्टी एकजुट होकर मंच पर बैठी है। प्रियंका गांधी ने कहा कि भाजपा की नीति है गरीबों से खींचना और अपने मित्रों का सिंचना।
के साथ प्रियंका गांधी जी का स्वागत।
राजस्थान का ये रिवाज बदल डालो, राजस्थान में इस बार आंख खोलकर वोट दें।
प्रियंका गांधी, प्रियंका गांधी, प्रियंका गांधी।
कार्यक्रम में ये भी रहे मौजूद। सभा स्थल पर कांग्रेस के सभी कद्दावर नेता प्रभारी Sukhjinder Randhawa, PCC chief Govind Singh Dotasra, CP Joshi, Tikaram Jully, Murari Lal meena, Bhanwar Singh Bhati, Parsadi meena, G R Khatara, mamta bhupesh जैसे तमाम वरिष्ठ नेता मौजूद है।
साथियों, तालियों की गड़गड़ाहट के साथ प्रियंका गांधी जी का स्वागत। तालियों की गड़गड़ाहट के साथ प्रियंका गांधी जी का स्वागत। प्रियंका गांधी, प्रियंका गांधी, प्रियंका जी संघर्ष करो,
बता दें कि कांग्रेस द्वारा ईआरसीपी के मुद्दे पर बीजेपी को घेरने के लिए निकाली जा रही जनजागरण यात्रा का आज समापन है।
प्रियंका जी संघर्ष करो। प्रियंका गांधी, प्रियंका गांधी, तालियों की गड़गड़ाहट के साथ प्रियंका गांधी जी का स्वागत करें।
इसी अवसर पर जनता को संबोधित करने के लिए प्रियंका हेलीकॉप्टर से सभा स्थल पर पहुंच चुकी हैं।
टोंक के साथ ही दौसा को भी सचिन पायलट का गढ़ कहा जाता है, क्योंकि वर्तमान में पायलट टोंक से विधायक हैं, जबकि दौसा से वे पूर्व सांसद रह चुके हैं।
कृपया मेरा आपसे आग्रह है कि अपने स्थान पर बैठे।
प्रियंका गांधी की पहली जनसभा टोंक में हुई थी, जबकि दूसरी जनसभा आज दौसा में होने जा रही है।
मेरा सभी से आग्रह है कि कृपया माताएं बहनें भी विराजें, महिलाएं से मेरा आग्रह है कि कृपया अपने स्थान पर विराज जाएं।
सियासी गलियारों में ऐसी चर्चा है कि पूर्वी राजस्थान में सचिन पायलट के गढ़ को और मजबूत करने के लिए प्रियंका गांधी की ये जनसभा करवाई जा रही है।
कृपया सभी से आग्रह है कि अपने स्थान पर विराज जाएं। आप सभी से आग्रह है अपने स्थान पर विराजें। अब मैं।